नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, यदि अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे विनम्र निवेदन है कि आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें। और यदि आप प्रतिदिन हर विषय का टॉपिक वाइज टेस्ट देना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। वहाँ पे हर विषय का टॉपिक वाइज टेस्ट होता है और उसके तुरंत बाद आपको वहाँ पे वीडियो सोल्यूशन दे दिया जाता है, जिससे आपकी तैयारी एक अच्छी दिशा में जा सके। तो आज हम लोग जो आज आप लोगों ने टेस्ट दिया उसी को सोल्यूशन करने जा रहे हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है कि हमारे शरीर का अधिकतम भार बना है, हमारे शरीर का अधिकतम भार बना है जल का, ठीक है, जल का, क्योंकि हमारे शरीर का जो 60 से पैंसठ परसेंट भाग होता है जल का होता है। बच्चों में तो यह पचहत्तर प्रतिशत तक पहुंच जाता है, ठीक है। इसका कारण क्या है कि आप अगर देखें तो जितनी भी कोशिका द्रव्य है, मतलब जितनी भी कोशिकाएं उनके अंदर कोशिका द्रव्य होता है, ऊतक द्रव्य, रुधिर प्लाज्मा, ठीक है, हमारा जो मूत्र होता है, हमारा जो पसीना स्वेद होता है, इन सब का आधारभूत तत्व क्या है, जल है। तो इस प्रकार हमारे शरीर का जो सबसे बड़ा भाग है वो किसका है, जल का। अभी हम भार भार में बात किए, ठीक है, कि सबसे ज़्यादा भार कौन बनाता है, एलिमेंट की बात हमने नहीं की, ठीक है। जब एलिमेंट की बात आएगी, हमारे शरीर में कौन सा तत्व सबसे ज़्यादा पाया जाता है, वहाँ पे आपका ऑक्सीजन सही होता है। लेकिन हमारे शरीर का अधिकतम भार कौन बनाता है, वो जल बनाता है, ठीक है। ये दोनों चीज, ये दो प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसको आप क्लियर करके रखिएगा। अगला प्रश्न है कि मानव शरीर में अधिकतम मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन है। देखिए यहाँ तत्व पूछा गया है, तो अधिकतम मात्रा में जो पाया जाता है तत्व वो आपका ऑक्सीजन है, लेकिन वो ऑप्शन में है नहीं। तो इनमें से सबसे ज़्यादा जो हमारे शरीर में पाया जाता है वो हमारा क्या है, कैल्शियम है, ठीक है। इनमें से जो सबसे अधिक पाया जाता है वो हमारा कैल्शियम है। अगर हम पूरे शरीर में देखें तो सबसे ज़्यादा हमारा पाया जाता है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन पाया जाता है हमारे शरीर में लगभग पैंसठ परसेंट, हमारे शरीर में पैंसठ परसेंट पाया जाता है ऑक्सीजन, ठीक, ये ऑक्सीजन हो गया। उसके बाद पाया जाता है अट्ठारह परसेंट कार्बन पाया जाता है, अट्ठारह प्रतिशत कार्बन पाया जाएगा और दस परसेंट हाइड्रोजन पाया जाएगा, ठीक है, दस परसेंट हाइड्रोजन पाया जाता है हमारे शरीर में, ये हो गया। उसके बाद तीन परसेंट नाइट्रोजन पाया जाता है, क्योंकि प्रोटीन जो होता है वो किसका बना होता है, नाइट्रोजन, उसमें नाइट्रोजन बेस पाए जाते हैं, तो तीन परसेंट नाइट्रोजन भी हमारे शरीर में पाया जाता है। वन पॉइंट फोर परसेंट पाया जाता है, वन पॉइंट फोर परसेंट पाया जाता है हमारा कैल्शियम, ठीक है। और उसके बाद फास्फोरस जो होता है वो पाया जाता है वन पॉइंट वन परसेंट, ठीक है, वन पॉइंट वन परसेंट पाया जाता है फास्फोरस। मोबाइल पे लिखते बनता नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा पाया जाता है पैंसठ परसेंट। ऑक्सीजन के बाद आपका कार्बन होता है जो कि अट्ठारह परसेंट, हाइड्रोजन दस परसेंट, नाइट्रोजन तीन परसेंट, कैल्शियम वन पॉइंट फोर परसेंट और फास्फोरस वन पॉइंट वन परसेंट पाया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार कैल्शियम हमारा सही उत्तर हो गया। अगला प्रश्न है कि वयस्क मानव में होती हैं, मतलब वयस्क मानव में कितनी हड्डियाँ होती है, ठीक है। तो वयस्क मानव में कितनी हड्डियाँ होती है? दो सौ छः हड्डियाँ होती हैं, ठीक है। वयस्क मानव में कुल कितनी हड्डियाँ हो जाती हैं? दो सौ छः। अगर यहीं बच्चों की बात करें तो इनकी की संख्या कितनी हो जाती है? दो सौ आठ, ठीक है। वयस्क मानव में दो सौ छः हड्डियाँ होती हैं, बच्चों में दो सौ आठ हड्डियाँ होती हैं। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से कौन शरीर का सबसे छोटी हड्डी है? सबसे छोटी हड्डी पूरे शरीर की कौन है? ये हमारी है स्टेपीज, ठीक है। स्टेपीज क्या है? हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी है। और सबसे बड़ी हड्डी हमारी कौन है? वो है फीमर, ठीक है। सबसे बड़ी हमारी हड्डी कौन है? फीमर है। स्टेपीज कहाँ पाई जाती है? ये कान में पाई जाती है। कान में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? कान में कुल छः हड्डियाँ होती हैं। दो स्टेपीज होती हैं, दो इनकस होती हैं, दो मैलियस होती हैं। और सबसे बड़ी हड्डी हमारी हो जाती है फीमर, ये कहाँ पाई जाती है? जांघ में पाई जाती है, ठीक है। ये हमारी जांघ में पाई जाती है, ये सबसे लंबी हड्डी होती है। अच्छा हाँ, और अगर हाथ की सबसे लंबी हड्डी पूछे तो आपका कौन सी हड्डी हो जाएगी? वो ह्यूमरस, ठीक है। आपको कुछ हड्डियों के नाम याद रखने चाहिए, जैसे टीबिया फिबुला कहाँ पाया जाता है, रेडियो अल्ना कहाँ पाया जाता है, ठीक। कभी कभार पूछ लिया जाता है, तो आप याद रखिए कि एफ आर फुट होता है, ठीक है, फुट एफ से होता है, तो फीमर कहाँ पाया जाएगा? फुट में, ठीक है। F for foot, F for femur, ठीक है, ये हो गया आपका। अब रेडियो अल्ना पैर में पाया जाता है कि टीबिया फिबुला? आप ऐसे ध्यान रखिए कि आप टीवी देखने कैसे जाते हैं? पैर से जाते देखने जाते हैं, मतलब आपको टीवी देखने दूसरे घर जाना है, अब तो आदमी नहीं जाता है, पहले दूसरे घर जाता था तो पैर से चल के जाता था। तो टीबिया फिबुला कहाँ पाया जाएगा? पैर में पाया जाता है, ठीक है, हमारे घुटने के नीचे, ठीक है, एंकल तक ये पाए जाते हैं टीबिया फिबुला। टीबिया फिबुला कहाँ पाएगा? पैर में पाया जाएगा, क्योंकि टीवी देखने आप पैर से चल के जाते हैं। रेडियो अल्ना ये कहाँ पाया जाएगा? ठीक है, दूसरी बात है तो पहले ह्यूमरस की बात कर ले। ह्यूमरस यस यस से ह्यूमरस, यस से हो जाएगा हैंड। ह्यूमरस कहाँ पाया जाएगा? आपके हैंड में पाया जाएगा, ठीक है। ये जो आपका कंधा है, कंधे से आके यहाँ तक कोहनी तक ये ह्यूमरस है। ह्यूमरस से जब आप आगे आते हैं तो यहाँ पे दो हड्डियाँ पाई जाती हैं, एक रेडियो एक अल्ना। तो रेडियस अल्ना, ठीक है। तो आप रेडियो कैसे बजाते हैं? हाथ से उसको ट्यून करते हैं ना, एक एक स्टेशन पकड़ाते हैं, पैर से तो पकड़ाते नहीं। तो रेडियो अल्ना कहाँ पाई जाएगी? ये आपकी हाथ में पाई जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार आप इतनी हड्डियों को याद रखिए, क्योंकि यहाँ पे बड़ा कंफ्यूजन होता है, ठीक है, कि फीमर कहाँ है, F for femur, F for foot. Radio ulna कहाँ है? रेडियो हम हाथ से ट्यून कराते हैं, बजाते हैं तो पाया जाएगा हाथ में, ठीक है। Humerus, S for humerus, S for hand, ठीक है। टीबिया फिबुला, टीवी देखने आप पैर से जाते हैं। तो इस प्रकार आप इसे याद रखिएगा इतनी हड्डियों के बारे में। बाकी अगला प्रश्न हमारा है, कि निम्न में से कौन सा लवण मानव हड्डियों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है हमारा कैल्शियम फास्फेट, ठीक है, कैल्शियम फास्फेट। अभी आपने देखा था कैल्शियम कितना था, 1.4% हमारे शरीर में, और फास्फोरस कितना था, 1.1, लगभग बराबर, ठीक है। तो हम ये केवल नहीं कह सकते हमारी हड्डियाँ केवल कैल्शियम की बनी है, हमारी हड्डियाँ कैल्शियम फास्फेट की है और कैल्शियम कार्बोनेट, दो चीज़ों की मिलकर बनी होती है, लेकिन सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है कैल्शियम फास्फेट की। अगर हम अपने दांत की बात करें वो भी कैल्शियम फास्फेट और कैल्शियम कार्बोनेट का ही बना है, ठीक है। और उसका जो ऊपरी भाग है वो किसका बना होता है, इनेमल का, जो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है, ठीक है। दांत की बात कर रहा हूँ, दांत का जो ऊपरी पर चमकीला वाला होता है वो क्या होता है, इनेमल, शरीर का सबसे कठोर भाग हो जाता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप याद रखिए, क्योंकि धीरे धीरे ये सब जुड़ के एक बड़े क्वेश्चन का निर्माण करती हैं, ठीक है। इसलिए कहता हूँ आप डिस्क्रिप्शन जरूर देखा करिए और पूरा डिस्क्रिप्शन देखा करिए। अगर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में भी शेयर किया करिए, अच्छा लगेगा हमको भी। अगला प्रश्न हमारा है कि मानव शरीर में पसलियों की संख्या होती है, मानव शरीर में कितनी पसलियां होती हैं, ठीक है। तो 12 जोड़ी होती हैं, लेकिन अगर संख्या में पूछी जाए तो ये कुल मिला के कितनी होती हैं, 24 होती हैं, ठीक है। संख्या में 24 होती हैं, नहीं तो ऐसे पसलियों की संख्या बारह, बारह जोड़ी होती है। इनमें से अगर हम जोड़ी में देखें तो 7 जोड़ी जो होती हैं, 7 जोड़ी पसलियाँ जो होती है वो ट्रू होती हैं, ठीक है। ट्रू का मतलब होती है ये स्टर्नम से जाके सीधे लगती है, ठीक है। और 3 जोड़ी पसलियाँ ऐसी होती हैं जो सातवें से जाके जुड़ जाती हैं, ठीक है। और 2 जोड़ी पसलियाँ ऐसी होती हैं जो स्टर्नम से नहीं जुड़ती, वो फ्लोट करती रहती हैं। तो हमारा हो गया 7 3 10 2 12, ठीक है। कुल 12 जोड़ी पसलियाँ हो गई, ठीक है। और ये बारह, बारह जोड़ी जो पसलियाँ हैं ये आपस में जुड़ के एक केज का निर्माण करती हैं, जिसके अंदर हमारा जो लंग है और हमारा जो हार्ट है उसी में सुरक्षित रहता है, ठीक है। उसी के अंदर हमारा ये लंग और हार्ट सुरक्षित रहता है, ठीक है। तो आप इसको याद रखिए, 7 जोड़ी ट्रू, 3 फॉल्स और 2 फ्लोटिंग, ठीक है। इस प्रकार होता है। अगर इसको अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो एक मैप के द्वारा, चित्र के द्वारा आपको दिखाता हूँ। यहाँ देखिए ये क्या है, हमारी पसलियाँ, ठीक है। ये पसलियाँ और ये वाला भाग हमारा क्या है, ये स्टर्नम है। आप देख रहे होंगे सभी पसलियाँ कहाँ आ रही हैं, ये सब पसलियाँ आ रही हैं स्टर्नम से जुड़ रही हैं। पहली आई जुड़ी, ठीक है, दूसरी जोड़ी, तीसरी जोड़ी, चौथी जोड़ी, पांचवी जोड़ी, छठी जोड़ी, सातवीं, सातवीं भी जाके यहाँ जुड़ गई। लेकिन 7 के बाद आप 3 पसलियाँ देखिए, 1 2 3, ये तीनों क्या कर रही हैं, ये आके सातवीं से जुड़ जा रही हैं। तो 7 ट्रू हो गए, 3 फॉल्स हो गए। आप देख रहे होंगे एक पसली ये, एक पसली इसके ऊपर वाली, 2 जोड़ी पसलियाँ ऐसी हैं जो फ्लोट कर रही हैं। तो 7 3 10 2 12 जोड़ी पसलियाँ होती हैं, जिसमें 7 ट्रू, 3 फॉल्स और 2 फ्लोटिंग होती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, प्रश्न पे आते हैं कि कशेरुक रज्जु में से कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती हैं। ये कह रहा है जो हमारी कशेरुक रज्जु है, जो हमारी स्पाइन के अंदर, देखो स्पाइन रीढ़, रीढ़ जो होती है उसको स्पाइन बोलते हैं, ठीक है। उसके अंदर कोई खोखला स्थान होता है, उसमें से पतली पतली जो हमारी तंत्रिका तंत्र है वो आपस में गूंथ के मतलब ब्रेन तक जाती हैं, ठीक है। तो उनकी जो उनकी संख्या कितनी होती है, ठीक है, वो इकतीस जोड़ी होते हैं, ठीक है। एक सेंसरी एक मोटर, हर किसी का एक सेंसरी होता है एक मोटर होता है। आप ऐसे समझिए कि हमारे रीढ़ में एक बेलनाकार पाइप है, उसी के अंदर से पतली पतली रस्सियाँ गई हैं, ठीक है। उनकी संख्या ये पूछ रहा है कितनी है, उनकी संख्या इकतीस जोड़ी है, ठीक है। उसमें एक सेंसरी होता है और एक मोटर होता है, वही सभी सूचनाओं को हमारे मस्तिष्क तक पहुंचाती हैं और मस्तिष्क उसका जवाब देके हमारे अंग को इससे काम करवाता है, ठीक है। अगर पूछा जाए कितनी कशेरुकाएँ पाई जाती है हमारी रीढ़ में, ठीक है, तो आपका हो जाएगा ये तैंतीस। हमारी कितनी कशेरुकाएँ पाई जाती हैं, तैंतीस। तैंतीस ये कब पाई जाती हैं, बच्चों में। जब वयस्क अवस्था आती है घट के कितनी हो जाती हैं, छब्बीस, ठीक है। वयस्क लोगों में कितनी हो जाती हैं रीढ़ में, जो अगर पूछा जाए रीढ़ की कुल हड्डियां विकसित होने पे कितनी हो जाएगी, छब्बीस। रीढ़ में प्रारंभ में कितनी हड्डियां होती हैं, आप हड्डियां समझिए तो ये तैंतीस होती हैं। तो ये भी याद करिए, रीढ़ में तैंतीस हड्डियां या कशेरुकाएं कहिए, ठीक है। रीढ़ में तैंतीस कशेरुकाएं होती हैं बचपन में, छब्बीस हो जाती हैं जब हम वयस्क हो जाते हैं, और उसमें जो तंत्रिका तंत्र हैं वो इकतीस जोड़ी पाए जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ें आप याद रखनी है। अगला प्रश्न हमारा है कि प्रत्यस्थ ऊतक जो हड्डियों को एक साथ पकड़ पकड़े रहते हैं उन्हें कहते हैं, ठीक है। प्रत्यास्थ ऊतक जो हड्डियों को एक साथ पकड़े रहते हैं उनको कहा जाता है क्या, लिगामेंट, ठीक है। जो हड्डियों को हड्डियों से जोड़ते हैं उनको कहा जाता है लिगामेंट। हमारा पहला ऑप्शन शुरू हो जाएगा। और हड्डियों को मांसपेशियों से जोड़ने वाले को क्या कहते हैं, उसको कहा जाता है टेंडन, ठीक है। हड्डियों को मांसपेशियों से जोड़ने वाले को कहा जाता है टेंडन। अगला प्रश्न हमारा है, अगर हम पूछे कितनी मांसपेशियां पाई जाती हैं, कुल छह सौ उनतालीस मांसपेशियां पाई जाती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पौष्टिक तत्व अस्थि एवं दांतों के निर्माण में मजबूती के लिए आवश्यक नहीं है? तो कैल्शियम आपने देखा कि कैल्शियम 1.4% पाया जाता है, फास्फोरस 1.1% पाया जाता है, ये दोनों बहुत ज़्यादा जरूरी हैं। फ्लोरीन, फ्लोरीन की भी आवश्यकता है, लेकिन आयोडीन की आवश्यकता अस्थियों के लिए नहीं होता। आयोडीन की आवश्यकता जो होती है वो थायराइड ग्रंथ में थायरॉक्सिन बनाने के लिए होती है, ठीक है। तो ये ऑप्शन गलत है, बाकी सबके सब जरूरी हैं। अगला प्रश्न हमारा है मनुष्य के जीवन काल में कितने जोड़े दांत नहीं दांत दो बार निकलते हैं? तो जोड़े की बात की ये कुल बीस दांत दो बार निकलते हैं, आठ साल की उम्र तक आते आते सब टूट जाते हैं। लेकिन अगर जोड़ों की बात करें तो कुल दस जोड़ी दांत दो बार निकलते हैं। मनुष्य के जीवन काल में दस जोड़ी दांत दो बार निकलते हैं, ठीक है। और सबसे पहले निचला वाला दांत निकलता है, जो इंसीजर है, इंसीजर का निचला वाला दांत सबसे पहले निकलता है, इसीलिए मनुष्य को द्विदंती, ठीक है, डाईफायोडांट भी कहा जाता है, क्योंकि उसके बीस दांत ऐसे होते हैं जो दो बार निकलते हैं और बारह दांत ऐसे होते हैं जो पूरे जीवन काल में केवल एक बार निकलते हैं, ठीक है। बारह दांत ऐसे होते हैं जो जीवन काल में केवल एक बार निकलते हैं। अगर दंत फार्मूला पूछा जाए तो हमारा जो दंत फार्मूला है वो बच्चों में क्या है, वो बच्चों में है आपका इक्कीस जीरो दो, ठीक है, और वयस्क में इक्कीस तेईस, ठीक है। ये आपका इंसीजर है, ठीक है, काटने वाला। ये क्या है, कैनाइन है। ये आपका प्री मोलर है, ये आपका मोलर है। मतलब बच्चों में प्री मोलर नहीं निकला होता, मोलर निकले होते हैं। वयस्क में दो इंसीजर, एक कैनाइन, ठीक है, फिर दो प्री मोलर और तीन मोलर। ये जैसे अगर हम अपने दांतों को चार भागों में बात बांट दे तो ये चौथे भाग की बात हो रही, जो एक भाग मतलब अगर पूरे दांतों को बत्तीस दांतों को चार भागों में बांटें तो उसका एक भाग में दो इंसीजर आपको मिलेंगे, एक कैनाइन मिलेगा और दो प्री मोलर और तीन मोलर मिलेंगे। तीन दो पाँच, एक छः, छः दो आठ और आठ चौक बत्तीस। अगर पूरे चार भागों में बांटेंगे, चार से गुणा करेंगे, कुल हमारे बत्तीस दांत पूरे हो जाएंगे। तो इस प्रकार हो गया। और दांतों का काम क्या होता है, ये भोजन को काट के छोटे कणों में विभाजित करते थे, जिससे पाचन में आसानी हो जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशी कहाँ की होती है? जबड़े की होती है, ठीक। सबसे मजबूत मांसपेशियां कहाँ की होती हैं? जबड़े की होती हैं। कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? छः सौ उनतालीस मांसपेशियां होती हैं। किसी किसी बुक में कुछ और भी है, लेकिन आप छः सौ के आसपास का अगर छः सौ उनतालीस नहीं मिलता तो उसके आसपास का आंसर आप मारेंगे, लेकिन छः सौ पचास के ऊपर का कभी नहीं मारेंगे, ठीक है, क्योंकि तब गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा कि मानव के मस्तिष्क में स्मरण क्षमता कहाँ होती है, ठीक है। ये पूछ रहा है कि जो मानव अपनी चीज़ों को याद रखता है तो याद रखने वाली क्षमता कहाँ होती है? वो होती है आपके सेरिब्रम में, ठीक, वो होती है सेरिब्रम में। सेरिब्रम का काम क्या होता है? यह हमारी बुद्धि, ठीक है, स्मृति, इच्छा शक्ति, ऐच्छिक गतियों, जो हमारी इच्छा से होती हैं, वो ऐच्छिक होती हैं। ज्ञान, वाणी एवं चिंतन का केंद्र होती हैं, ठीक है। सेरिब्रम किसका केंद्र होती है? बुद्धि की, स्मृति की, इच्छा शक्ति की, ठीक है। ऐच्छिक गतियां, ठीक है, जैसे हाथ घुमाना है, हाथ मोड़ना, ये क्या हमारी इच्छा के अनुसार हो रहा है, ऐच्छिक गतियां हो गई। लेकिन हमारा हार्ट हमारी इच्छा से चल रहा है? नहीं, ये हमारी इच्छा से नहीं चल रहा, अपने आप चल रहा है, तो अनैच्छिक गति वो कर रहा है। ज्ञान, वाणी और चिंतन का केंद्र क्या होता है? सेरिब्रम। तो ये, ये काम हो जाएगा हमारे सेरिब्रम का, ठीक है। एक वही होता है थैलेमस, ठीक है। थैलेमस का क्या काम होता है? ये दर्द, ठंडा गर्म पहचानने का कार्य करता है, ठीक। थैला, जैसे थैलेमस, थैले से लीजिए, थैला में तो आप पानी भर के क्या करते हैं, कभी गर्म पानी भर के सिकाई करते हैं, कभी ठंडा पानी भर के सिकाई करते हैं, ठीक है। दर्द होता तो भी आप सिकाई करते हो। थैलेमस का काम क्या, दर्द हो गया, गर्म ठंडा, इन सबको पहचानने का काम करता है हमारा थैलेमस। और उसी के साथ एक होता है हाइपोथैलेमस, ठीक है। हाइपोथैलेमस क्या करता है, यह अंतःस्रावी ग्रंथियों में स्रावित होने वाले हार्मोनों का नियंत्रण करता है, ठीक है। मेनली पोस्टीरियर पिट्यूटरी, छोटी सी पिट्यूटरी ग्रंथि होती है जिसे मास्टर ग्रंथ कहा जाता है, उनसे स्रावित होने वाले हार्मोन को नियंत्रण नियंत्रित करती है। यह भूख, प्यास, ताप नियंत्रण, ठीक है, प्यार, घृणा, ठीक है, आपके अंदर भूख कितनी है, प्यास कितनी लगी है, ठीक है, आपका ताप नियंत्रण, शरीर में जो आपको बुखार चढ़ रहा है या मतलब जैसा शरीर को आवश्यकता है वैसे ताप घटाना बढ़ाना, प्यार, घृणा, ठीक है, ये सब का काम किसका है? ये हाइपोथैलेमस का काम है, ठीक है। थैलेमस का काम केवल दर्द, ठंडा और गर्म तक था। इसी प्रकार आपका होता है एक मेडुला ऑब्लांगेटा, ठीक है, यहाँ पे दिया गया है। मेडुला ऑब्लांगेटा का काम क्या है? उपापचय, मतलब जो भोजन का पाचन, रक्तदाब, मतलब आपका ब्लड प्रेशर ज़्यादा कम ज़्यादा ना हो, आहार नाल का जो कर्माकुंचन गति होती है जिससे खाना हमारे ओइसोफेगस से होते हुए स्टमक में जाता है, फिर इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर लार्ज इंटेस्टाइन, फिर रेक्टम से होते हुए बाहर आ जाता है। तो इसका क-, इसको मैनेज करना, ठीक है। ग्रंथि स्राव, कौन सी ग्रंथि किस एंजाइम का स्राव करेगी, इसको मैनेज करना मेडुला ऑब्लांगेटा काम है। हृदय की जो धड़कनें हैं इसको भी मैनेज करता है कौन है? मेडुला ऑब्लांगेटा। और जो श्वसन का नियंत्रण, सांस कितनी, जैसे हम लगभग चौदह से सोलह बार सांस लेते हैं, ठीक है, एक मिनट में बहत्तर बार हमारा हार्ट धड़कता है एक मिनट में। तो इन सब का जो नियंत्रण करता है ये सब करता है मेडुला ऑब्लांगेटा, ठीक है। इन सब चीज़ों से आपके इस परीक्षा में भर भर के प्रश्न आए हैं, इसलिए आप इन सबको याद रखिएगा, ठीक है। अब वीडियो को एक बार में ना याद हो, दो बार में आप लिख के याद करिए, लेकिन सबको याद करिए। और सेरिबेलम एक देखो छूट गया, सेरिबेलम का काम क्या होता है? यह शरीर के संतुलन बनाए रखता है, ठीक है। आप सेरिबेलम में जब हिल जाता ना सेरिबेलम, तो आदमी लड़खड़ाने लगता है। दारू पीने के बाद आप देखते हैं ना लड़खड़ाता है। ऐच्छिक पेशीय का संकुचन नियंत्रण करता है, आंतरिक कान के संतुलन भाग को भी जो हमारा कान है उसके आंतरिक भाग की जो संवेदनाएं हैं उसको भी ग्रहण करता है और संतुलित रूप से उसको हमारे मस्तिष्क तक पहुंचाता है। ये सब काम है किसका, सेरिबेलम का। अब सेरिबेलम और सेरी सेरिबेलम के काम को अलग करके रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है निषेचन की क्रिया कहाँ होती है, ठीक है। निषेचन की क्रिया कहाँ होती है, ये होती है हमारा अंडवाहिनी में, ठीक है, अंडवाहिनी में। जैसे जब ओवरी से ओवरी से ओवम रिलीज होता है तो भी कहाँ है, ओविडक्ट मतलब अंडवाहिनी में आके रुकता है। और जब हमारा स्पर्म होता है वो क्या करता है, वो भी जाके अंडवाहिनी में ओवम से फ्यूज करता है। कभी-कभी प्रश्न पूछा जाएगा, पूछा जाता है कि अगर स्पर्म रिलीज कर दिया गया है, ठीक है, अ, अ, अगर स्पर्म रिलीज करके फीमेल जेनिटल ऑर्गन पहुंचा दिया गया है तो कितने दिन तक जिंदा रहता है, तो 48 से 72 घंटे तक वह इसी अंडवाहिनी में रहता है और ओवम का इंतजार करता है, ठीक है। यदि ओवम रिलीज हुई आई तो उसे फ्यूज करके जाइगोट बनाता है, फिर उसका डुप्लीकेशन होता रहता है, फिर उसके बाद मान के चलिए कि नौ महीने मतलब दो सौ चौवालीस चौवालीस दिन के आसपास, मतलब नॉर्मल नौ महीने के आसपास एक बच्चा पूर्ण रूप से बन जाता है, ठीक है। तो ये क्रिया कहाँ होती है, अंडवाहिनी में, और बच्चा बनने की क्रिया कहाँ होती है, गर्भाशय में, ठीक है। वहाँ से वो फिर गर्भाशय में आके शिफ्ट हो जाता है। लेकिन जो निषेचन की क्रिया होती है वो अंडवाहिनी में होती है, यहीं पे ओवम और स्पर्म आकर फ्यूज करते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि श्वसन क्रिया में वायु के कौन से घटक की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता। तो श्वसन क्रिया में हमारे जो नाइट्रोजन है इसकी मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता। जब हम सांस लेते हैं, जब हम सांस लेते हैं तो सांस लेते समय हमारे शरीर में जाता है point zero three percent carbon dioxide, कहीं पॉइंट जीरो फोर मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ये भी सही है। और 21% के आसपास जाता है हमारा ऑक्सीजन और अठहत्तर परसेंट के आसपास जाता है हमारा नाइट्रोजन। ये गया। ये जब वापस आता है ये 4.4% के आसपास निकलता है, ठीक है, 4.4, और ये 21 से घट के हो जाता है 16.4, ठीक है। लेकिन नाइट्रोजन होता है ये अठहत्तर का अठहत्तर वापस आ जाता है, ठीक है। तो नाइट्रोजन की मात्रा में कोई परिवर्तन नहीं होता, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन की मात्रा में परिवर्तन हो जाता है। अगला प्रश्न हमारा है कि मानव शरीर का तापक्रम, मानव शरीर का जो तापक्रम होता है ना जाड़ों में घटता है ना गर्मियों में बढ़ता है, एक स्थिर रहता है। इसीलिए क्या करना पड़ता है, गर्मियों में हमें हल्के कपड़े पहनने पड़ते हैं, सर्दियों में हमें ठंड से बचाने के लिए क्या करना पड़ता है, भारी कपड़े पहनने पड़ते हैं, क्योंकि हमारा तापमान एक स्थिर बना रहता है और उस तापमान को स्थिर बनाए रखने के लिए हमें कपड़ों को आप बदलाव करना पड़ता है, ठीक है। ना जाड़ों में घटता है ना ज़्यादा गर्मियों में बढ़ता है, ठीक है। जो थोड़ा बहुत कंट्रोल करने का काम करता है हमारा हाइपोथैलेमस, लेकिन वो इंटरनल आर्गन तक ही सीमित रखता है, ठीक है, बाहर के तापमान को उतना कंट्रोल नहीं करता है। और हमारे इंटरनल आर्गन का तापमान हमेशा हमारे शरीर के तापमान से ज़्यादा होता है, ये भी आप याद रखना। कभी पूछा गया तो पूछा गया, नहीं पूछा नहीं, क्योंकि ये हायर लेवल की बात है। रक्त होता है, ठीक है, यह एक संयोजी ऊतक होता है, ठीक है, ये रक्त एक क्या है, एक प्रकार का संयोजी ऊतक है। अच्छा, रक्त अब एक वयस्क मनुष्य में लगभग रक्त की मात्रा कितनी होती है, पाँच से छः लीटर, ठीक है, पाँच से छः लीटर रक्त पाया जाता है। और अगर प्रतिशत में बात करें तो रक्त की जो मात्रा होती है वो होती है लगभग सात प्रतिशत, ठीक है, रक्त जो होता है वो लगभग सात प्रतिशत पाया जाता है। रक्त का जो पीएच होता है वो कितना होता है, सेवन पॉइंट फोर, ठीक है, यहीं देख लेते हैं। रक्त का जो पीएच होता है वो कितना होता है, सेवन पॉइंट फोर, ठीक है, और सेवन परसेंट हमारे शरीर के बाहर का ये पाया जाता है। पाँच से छः लीटर ये हमारे शरीर में पाया जाता है रक्त, ठीक है, तक पाँच से छः लीटर ये पाया जाता है। रक्त महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा आधा लीटर कम पाया जाता है। रक्त को मतलब दो प्रकार के पदार्थ होते हैं, एक प्लाज्मा होता है, एक ब्लड कार्पल्स होते हैं। प्लाज्मा की मात्रा कितनी होती है ब्लड में, वो लगभग पचपन से साठ परसेंट होती है। जो प्लाज्मा होती है वो पचपन से साठ परसेंट होती है, और फिर बाकी जो बचा हुआ वो क्या हो गया, ब्लड कार्पल्स। ब्लड कार्पल्स में आपके कौन कौन से आ जाएंगे, आपका डब्ल्यू बी सी आ जाएगा, आपका आर बी सी आ जाएगा, आपके प्लेटलेट्स आ जाएंगे, ठीक है। और अगर हम ये जानना चाहें कि जो आर बी सी होती है, ठीक है, आर बी सी होती है उसका निर्माण कहाँ होता है, तो आर बी सी का निर्माण कहाँ होता है, बोन मैरो में होता है, ठीक है। आर बी सी का निर्माण हमारे शरीर में कहाँ होता है, बोन मैरो में होता है, ठीक है। उसका जीवन काल अगर पूछा जाता है तो एक उसका जीवन, आर बी सी का जो जीवन काल है वो बीस से एक सौ बीस दिन के बीच होता है। आर बी सी का जीवन काल कितना होता है, एक बीस से एक सौ बीस दिन होता है, ठीक है। और या प्लीहा में जाके इसकी, लीवर या प्लीहा में जाके इसकी मृत्यु हो जाती है। आरबीसी का रंग जो लाल होता है वो हीमोग्लोबिन के कारण होता है, ठीक है, क्योंकि उसमें हीम नामक एक डाई पाया जाता है, ग्लोबिन नामक उसमें प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। ये सब हो गई आपका आरबीसी के बारे में। आरबीसी का मुख्य काम है ऑक्सीजन को सेल तक पहुंचाना, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लाना, ठीक। आरबीसी की मात्रा अगर बात करें तो सोते समय पाँच परसेंट कम हो जाती है, ठीक है, और ऊंचाई पे जाने पे तीस परसेंट तक बढ़ जाती है, ठीक है। आरबीसी की संख्या जो होती है वो हीमोसाइटोमीटर के द्वारा ज्ञात की जाती है। इतनी चीज़ें आप आरबीसी के बारे में याद रखना। अभी डब्ल्यूबीसी का जब प्रश्न आएगा तो डब्ल्यूबीसी को भी यहाँ पे हम समझा देंगे, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, रक्त समूह की खोज किसने की? तो रक्त समूह की खोज किसने की? कार्ल लैंडस्टीनर ने, ठीक है, ठीक है। रक्त समूह की खोज किसने की थी? Karl Landsteiner. कितने समूह होते हैं? चार समूह, ए बी, ए बी और ओ, ठीक है। रक्त वर्ग कितने प्रकार के हैं? चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, यदि पिता का रक्त वर्ग ए है तो माता का ओ, तो बताइए कि उनके पुत्र में निम्न से कौन सा रक्त वर्ग होगा? तो उनके पुत्र में होगा या तो ए होगा या तो ओ। तो इसमें जो ऑप्शन है उसमें ए ओ है ही नहीं, केवल ओ है, तो आप ओ आंसर मार दीजिए। लेकिन यदि पिता का रक्त वर्ग ए है, माता का ओ है, या माता का ओ है पिता का ए है, तो क्या होगा? तो ओ और ए होने की संभावना बच्चों में होगी, ठीक है, बच्चों में ओ और ए होने की संभावना होगी। अगला प्रश्न हमारा है, प्रतिजन वह पदार्थ है जो, प्रतिजन कौन सा पदार्थ होता है जो प्रतिपिंड के निर्माण, मतलब पूछ रहा है एंटीजन क्या होता है, ठीक है। प्रतिजन को एंटीजन इंग्लिश में कहते हैं और प्रतिपिंड को एंटीबॉडी कहते हैं, जो एंटीबॉडी के निर्माण को उद्दीपित उद्दीपित करता है, ठीक है। जैसे जब हमें वैक्सीन दी जाती है तो उसमें क्या किया जाता है, उसमें उसी रोग के जो वायरस होते हैं या बैक्टीरिया होते हैं, वायरस होते हैं नॉर्मली, उसका एक बहुत ही ऐसा कम डोज, और उसमें जो वायरस होते हैं वो इस अवस्था में होते हैं कि वो लड़ ना सके, ठीक है। तो वैसा डोज हमारे शरीर के अंदर डाल दिया जाता है। अब उससे लड़ने के लिए क्या एंटीबॉडी हमारे शरीर में बनने लगती है। ये ठीक उसी प्रकार है कि आपके घर में क्या है, आप बहुत सीधे साधे घर के इंसान हैं, आपके घर में लाठी डंडा नहीं रहता है, लेकिन किसी दिन किसी ने आपके बच्चे को आके चार थप्पड़ मार दिया, आप कुछ नहीं कर पाए क्योंकि आपके पास कोई औजार था ही नहीं। तो अब क्या करेंगे आप? अब अगली बार मेरे बच्चे को ना मार पाए भाई, या तो आपके बच्चे को जान से मार दे, ठीक है, आप सबको जान से मार दे, बातें खत्म हो गई, आप खत्म हो गए। लेकिन यदि आप बच गए हैं तो आप क्या, आपकी प्रथम प्राथमिकता क्या होगी? आप भी लाठी डंडा वहाँ पे अपने घर पे व्यवस्था कर लें। तो शरीर भी क्या करती है, मान लो एक वायरस से इन्फेक्ट हुआ, मान लो कोई कोरोना वायरस से इन्फेक्ट हुआ, अभी दो ऑप्शन हो सकते हैं, या तो वो मर जाएगा या तो बच जाएगा। अगर बच गया तो शरीर क्या करेगी, दूसरी बार कोरोना वायरस अगर आता है तो उससे लड़ने के लिए वह एंटीबॉडी बना के रख लेगा। ठीक उसी प्रकार दूसरी बार मेरे बच्चे को कोई मारने आए, इससे पहले मैं लाठी बना गढ़ गढ़ के रख लूँ। तो लाठी गढ़ के रखना क्या है, वही एंटीबॉडी का फॉर्मेशन करना। अब दूसरी बार अगर कोई आएगा उसके बच्चे को मारने को, लाठी से मार के मार डालेगा उसको। तो उसी प्रकार अब दूसरी बार अगर कोरोना वायरस आके इन्फेक्ट करेगा तो कोरोना वायरस तो थोड़ी मात्रा में आएगा, लेकिन हमारे शरीर के अंदर एंटीबॉडी ज़्यादा मात्रा में बनी होगी, ठीक है। और वो एंटीबॉडी कोरोना वायरस पे जाके उसको मार देगा और हमें कोरोना वायरस से, कोरोना होने से बचा लेगा। तो ये काम होता है एंटीबॉडी का। और जो एंटीजन होता है वो एंटीबॉडी को बनने के लिए क्या करता है, उद्दीपित करता है, ठीक है, वो उसको उद्दीपित करता है।
अगला प्रश्न हमारा है कि मानव रक्त की सायनता का कारण क्या है, ठीक है। उसमें रक्त में जो प्रोटीन होती है उसी वजह से मानव रक्त क्या होता है, उसकी सायनता का वही कारण है। अगला प्रश्न है, लाल रक्त कणिकाएं मुख्यतः बनती हैं, ये हमारी कहाँ बनती हैं? ये अस्थि मज्जा में बनती है। मैंने आरबीसी के बारे में बहुत कुछ बता दिया। इसका जीवन काल बीस से एक सौ बीस दिन होता है। इसकी मृत्यु यकृत या प्लीहा में होती है। इसमें हीम नामक प्रोटीन पाया, हीम हीम नामक डाई पाया जाता है, ग्लोबिन नामक प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। इसका काम होता है ऑक्सीजन को सेल तक ले जाना और कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लाना, ठीक है। और आरबीसी के बारे में क्या है कि इसमें केंद्रक नहीं पाया जाता, ठीक है। एक अपवाद है कि ऊंट और लामा नामक दो स्तनधारी ऐसे हैं जिनके आरबीसी में केंद्रक पाया जाता है, ठीक है। नहीं तो नॉर्मल ह्यूमन मतलब जो स्तनधारी हैं उनकी आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता, ठीक है। ये सब चीज़ें हो गई आपकी आरबीसी के बारे में। और आरबीसी का जो जीवन काल हो गया वो तो बता ही दिए। जो आरबीसी का जो शेप होता है वो उभयावत्तल होता है, ठीक। आरबीसी का जो शेप होता है वो कैसा होता है? उभयावत्तल होता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता निम्नलिखित में से किस का, अच्छा किस का मुख्यतः होना चाहिए, मुकदमा लिख दिया गलत है, मुख्यतः प्रभावित करता है, किसको मुख्यतः प्रभावित करता है? तो ये रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड क्या करता है, ये रक्त में ऑक्सीजन वहन करने की क्षमता को कम कर देता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, क्योंकि ये ऑक्सीजन ये जो करता है कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ये क्या करता है, ये कार्बन मोनोऑक्साइड करता क्या है कि जैसे हीमोग्लोबिन जो होता है, हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन जुड़ के हमारे ऊतक तक जाता है, हमारे सेल तक जाता है, लेकिन कार्बन मोनोऑक्साइड हीमो ऑक्सीजन को जुड़ने ही नहीं देता, वो हीमोग्लोबिन से खुद जुड़ जाता है, ठीक है। वह हीमोग्लोबिन से खुद जुड़ जाता है तो ऑक्सीजन जुड़ेगा नहीं और हमारे सेल तक क्या जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड जाएगा। तो जब कार्बन मोनोऑक्साइड जाएगा तो ऑक्सीजन का वहन कम हो जाएगा, ठीक है। अब जिस पे ऑक्सीजन को बैठ के जाना था उस पर कार्बन मोनोऑक्साइड बैठ के जा रहा है, तो आदमी को सांस लेने में दिक्कत होगी कि उसके सेल को कार्बन मोनोऑक्साइड मिलेगा, सेल डेड करेंगे, आदमी धीरे धीरे मर जाएगा। अगला प्रश्न है, रक्त का थक्का बनाने में फाइब्री फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में परिवर्तन करने वाले भाग वाला है, एंजाइम है, मतलब वो क्या है, थ्रोम्बिन, ठीक है। ये क्या करता है, फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन में चेंज कर देता है, ठीक है, और फिर रक्त का थक्का बन जाता है। मानव शरीर में ऑक्सीजन का अभिगमन होता है रक्त द्वारा, फुसफुस के द्वारा, ऊतक के द्वारा अभिगमन का सही, अच्छा पूछ रहा है कि सही अनुक्रम क्या है, तो ऑक्सीजन सबसे पहले कहाँ आता है, हमारे फुसफुस मतलब फेफड़े में, ठीक है। सबसे पहले ऑक्सीजन कहाँ आएगा, हमारे फेफड़े में, ठीक है। उसके बाद कहाँ जाएगा ये? रक्त में मिल जाएगा, ठीक है। फेफड़े के आसपास क्या होती है? पतली पतली रक्त वाहिनियां होती हैं, ये क्या करती हैं फिर ऑक्सीजन को रक्त में घुल जाती है, ठीक है। फुसफुस से, फेफड़े से ऑक्सीजन रक्त में गई और रक्त के द्वारा वो किस में चली जाती है? ऊतक में। मतलब दो एक तीन, तो इसमें कौन सा ऑप्शन दो एक तीन है? ये हमारा तीसरा ऑप्शन सही है, क्योंकि ऑक्सीजन पहले फेफड़े में आता है, फेफड़े से में रक्त में जाता है, फेफड़े से कहाँ जाता है? रक्त में, और रक्त से वो कहाँ चला जाता है? वो चला जाता है सेल्स में, ठीक है, ऊतक में। रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाओं की अत्यधिक मात्रा में उपस्थित को रोग विज्ञान की भाषा में कहते हैं, इसे कह देते हैं ल्यूकेमिया, जिसे कहा जाता है ब्लड कैंसर, ठीक है। अगर रक्त में डब्ल्यूबीसी की मात्रा बढ़ रही है तो उसे कहा जाता है ल्यूकेमिया। और डब्ल्यूबीसी के बारे में बताऊं कि इसका जो आकार होता है ये अमीबा के आकार का होता है, ठीक है। इसका निर्माण भी बोन मैरो में और लिम्फ नोड में होता है, ठीक। कभी कभी इसका निर्माण यकृत में भी हो जाता है। इसका जीवन काल दो से चार दिन होता है, ठीक है, दो से चार दिन इसका जीवन काल होता है। जबकि हीमोग्लोबिन का कितना था, आरबीसी का बीस से एक सौ बीस दिन, ठीक है, बीस से एक सौ बीस दिन था इसका, और डब्ल्यूबीसी का दो से चार दिन होता है, ठीक है। इसका मुख्य कार्य क्या होता है? शरीर से रोगों को बचाना, ठीक है, शरीर से रोगों को बचाना इसका मुख्य कार्य है। और डब्ल्यूबीसी का सबसे अधिक भाग, ठीक है, न्यूट्रोफिल्स कोशिकाओं का बना होता है, ठीक है, न्यूट्रोफिल्स कोशिकाओं का सबसे ज़्यादा भाग बना होता है। और न्यूट्रोफिल्स कोशिकाएं क्या करती हैं? ये रोगाणुओं का भक्षण करती हैं, ठीक है, ये रोगाणुओं का भक्षण करती है। हमने आरबीसी के बारे में देख लिया, डब्ल्यूबीसी भी देख लिया, इसी समय हम थोड़ा सा प्लेटलेट्स के बारे में देख लेते हैं। प्लेटलेट्स का भी जीवन काल कितना होता है? तीन से पाँच दिन होता है, ठीक है। इनकी मृत्यु कहाँ होती है? प्लीहा में होता है। और निर्माण कहाँ होता है? बोन मैरो में होता है, ठीक है। जो हमारे ब्लड प्लेटलेट्स होते हैं, डेंगू में क्या होता है? प्लेटलेट्स की संख्या घटती जाती है, तो प्लेटलेट्स बनते कहाँ हैं? बोन मैरो में। मरते कहाँ हैं? प्लीहा में, ठीक है, स्पाइन स्प्लीन में। और इनका जीवन काल तीन से पाँच दिन होता है, ठीक है। इनका कार्य क्या होता है? रक्त का थक्का बनाना, ठीक है। अगर प्लेटलेट्स आपके शरीर में कम होंगे तो थक्का नहीं बनेगा। तो आप देखते हैं जब जिसको हायर डेंगू हो जाता है, मतलब डेंगू बड़े लेवल पर हो जाता है, प्लेटलेट्स की संख्या बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, दस हज़ार के आसपास आ जाती है, तो उसके अंदर इंटरनल ब्लीडिंग होने लगती है, ठीक है। उसके नाक से, ठीक है, उसके आँख से, उसके मुख से खून आने लगता है। क्यों? क्योंकि अब ब्लड का जो थक्का बनने की क्रिया थी वो बंद हो जाती है, ठीक है, इंटरनल ब्लीडिंग शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये काम हो जाता है प्लेटलेट्स की, ठीक है। ये तीनों चीज़ें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स इसी सेक्शन में हमने आपको बता दिया। अगला प्रश्न हमारा है, तो प्रश्न तो खत्म हो गए, ये नया वीडियो वीरेश सर ने बनाया है, तो इससे कुछ लेना देना नहीं है। अगर आप वीडियो इसको देखना चाहते हैं तो यूट्यूब चैनल पे आइए, वीडियो देखिए। वीरेश सर ने वहाँ पे पॉलिटी बहुत अच्छे से पढ़ा दी है। यदि आपको पॉलिटी समझ में नहीं आती और आप चाहते हैं कि पॉलिटी को इस तरह पढ़े कि मेंस में आंसर राइटिंग कर सके, तो आपको एकमात्र चैनल ReEducation IAS academy पे आइए। वहाँ पे आपको पॉलिटी बहुत ही अच्छे से पढ़ाई गई है, उसका पीडीएफ नोट्स भी दे दिया गया है। आप पूरा लेक्चर मान के चलिए पच्चीस घंटे में आप कवर कर सकते हैं। पचास पचपन वीडियो में बनाया गया है जो पच्चीस घंटे में कवर हो जाएगा, आपको पूरी पॉलिटी अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो चलिए आज इसी पे इसको वाइंड अप करते हैं, आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।